हेलो एवरीवन हाव यू वेलकम तो मैं यूटूब चैनल दिस टपेश यादाव और तोड़ वीडियो में मैंने बताया था कैसे स्टॉक आइटम लेजर्स कैसे क्रियेट करते है आज हम लोग जानेंगे कि कैसे हूं आज हूं थरी ट्रीपस करें में साफ आज हम को सब्सक्राइब करते हैं चैलेश को नियुकर Тावय बार कि में डिस्प्ले है इस तरह को आपको सो करेगा इसको बोलते जी ओटी गेटवे आफ टैली क्योंकि यहीं से हर एक चीज हम को करना है सो अगर आपको accounting vouchers में contra entry पास करना है तो उसके लिए आपको journal entry बहुत ही अच्छे तरीका से आना चाहिए क्योंकि journal entry बहुत ही बहुत important आप किसी भी office में किसी भी कहीं भी आप जाओ job interview के लिए तो आपको general entry आना ही चाहिए तो यहां पर देखिए ट्रांजेक्शन के अंडर में आ रहा है accounting vouchers accounting vouchers में वी को आप देखो वी इस इसपेशल की होट की यह अगर आपका सपूर्स अगर आपका माउस यूज नहीं हो रहा है तो आप कीबोर्ट से वी प्रेस करोगे तो वी प्रेस करने के बाद देखिए हम vouchers में आ गए यह मेरा कंपनी का नाम है टैली सॉलूशन्स तरह के होते हैं एक होता है सिंगल वाउचर एक होता है डबल वाउचर मतलब सिंगल एंट्री मूड और डबल एंट्री मूड ठीक है एंट्री जो हम पास करते ना दो तरीके से पास करते एक होता है सिंगल एंट्री मूड एक होता है डबल एंट्री मूड यहां पे आप द रिमूट का मतलब होता है कि इस account में हम सिर्फ जो credit होगा Suppose मेरा एक traveling bill आया है टो traveling bill या तो हम cash से payment कर सकते या तो check से payment कर सकते तो cash और check यहां पर दो entry आएगा इस account में दो ही Lazar आता है एक तो cash का laser और एक तो bank का और यह है आपका डेट का option f2 से आप डेट को चेंज कर सकते हैं यहां पर देखिए बटन बार या टूल बार में सब shortcut की लिखा हुआ है f2 means date change तो सपोज मैं आपको एक जर्नल एंट्री दे रहा हूं कि on first April 2020 Mr. XYZ paid salary of rupees 10,000 by check ओके चेक के द्वारा हम salary payment की हैं तो सबसे पहले तो हम account में यहां पर क्या लिखेंगे account में मैं क्या बोला दो ही चीज आएंगे एक तो cash या तो bank तो सबसे पहले हम laser create करेंगे ओके laser हमको सबसे पहले create करना होगा तो laser create करने का दो option ही या तो आप escape back option में जाए और accounts info में जाके lasers यहां पर create कर ले ओके bank का जो भी SBI bank हो या जो भी हो आप यहां पर लिख सकते हो SBI bank ठीक है और bank always bank account bank account के अंदर आता है जो list up group है bank account उसके अंदर आएगा ठीक है और यहां पर आपको सारा entry देना होगा कि आपकी इस bank का जो account number है यह सब आपको फिलप करना होगा फिलप करके इंटर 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 करके हम save कर देंगे ओके गाईस और जो आपको second laser बनाना होगा salary क्या मेरे लिए क्या है salary मेरे लिए एक तरफ से expense है अगर हम किसी स्टाप को salary payment कर रहे तो वह मेरे लिए क्या हुआ expense हुआ न तो उसको हम कहां record करते हैं indirect expense group में देखिए यहां पर indirect expense group आया है कि यहां पर हम indirect expense को select करेंगे indirect expense inventories values are affected always no होगा क्योंकि salary तो एक laser है यह तो stock item नहीं है तो इसलिए inventory का मतलब क्या होता है stock salary always laser है salary को हम हमेशा indirect expense में record करते है दन इंटा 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 करके हम save इसको कर देंगे अब यहां पर मेरा laser तो बन गया अब हम entry pass करते ठीक है तो escape keyboard में देखिएगा left corner में ESC लिखा हुआ उस escape से हम back जाएंगे escape का use करके ओके दें हमको आना है transactions में transactions में आने के बाद देखिए यहां पर accounting voucher से लिखा हुआ तो आप प्रेस इंटर करो सबसे पहले date change करो if two if two से क्या होता है date change होता है यहां पे तो यह जो मैंने salary दिया है 1st April को दिया है देखिए यहां पर date आ गया 1st April और account इस account में दो ही चीज़ आएंगे या तो cash या तो bank ओके तो account में आपको cash देना है या तो bank देना है तो आप यहां से bank देदो bank का जो हम laser create की है वह किस bank का है SBI bank का है okay SBI bank का तो आप यहां से इंटर करो देन पार्टिकूलर्स में आपको salary का लेजर देना है ओके देखिए यहां पर गाइस salary सोनी कर रहा है कि debit हो रहा है कि credit हो रहा है लेकिन आपको यहां पर समझना है कि salary single entry mood में salary यहां पर always debit होता है और account के जगह पर यहां पर always credit होता है या तो cash credit होगा या तो bank credit होगा ठीक है और यहां पर हमेशा debit होगा तो आपको यहां पर amount देना है सपोज मैं 10,000 अगर salary पास कर रहा हो तो ठीक है अगर फिर अगर कोई दूसरा अगर entry हो जैसे salary दिये है उसके साथ साथ मैंने traveling भी स्टाप को दिया है तो alt c एक option था आप escape करके got accounts info lasers में जाओ दूसरा options है कि आप डारेक्ट यहां पर shortcut की यूज करो alt c alt c को बोलते है online laser creation यहां पर आप traveling bill का laser बनाओ traveling bill यह traveling expense यहां पर आप laser बना लिए यह भी indirect expense के अंदर आएगा क्योंकि मेरे लिए यह खर्चा है company के लिए क्या expense है तो आप इंटा इंटा इसको save कर देखिए आप हम लोग multiple payment कर सकते हैं salary भी payment कर रहे और traveling bill का भी हम payment करें सब्सक्राइब दो हजार रुप्या traveling आया है तो आप चाहे तो और भी यहां पर multiple कर सकते हैं इस तरह इंटा इंटा इंटार करके यह आपका जो है generation is very important यहां पर narration always बिंग से स्टार्ट होता है बिंग paid salary यह आपको यहां पर लिखना है बिंग salary and traveling bill for the month of April ठीक है फर्स्ट एप्रिल में हम इसको पास कर रहे तो इंटा इंटार इसको हम करके save कर देंगे तो गाइस यह हुआ payment voucher का option ठीक है अब यह जो एंट्री हम पास किये है यह एंट्री हम कहां देखेंगे escape करो escape करके आपको आना है display display का depress करो depress करने के बाद आप यहां पर debook में आ सकते हो डे बुक में आने के बाद देखो यहां पर फॉस्ट अप्रिल को पार्टिकुलर्स में salary यहां पर पे पेमेंट वाउचर वाउचर नंबर वन सो कर रहा है देखिए यहां पर पेमेंट वाउचर में बैंक क्रेडिट हुआ सैलरी और ट्रावलिंग डेबिट हुआ यहां पर देखिए डेबिट सो कर रहा है और यह क्रेडिट सो कर रहा है तो इसको बोलते हैं हम लोग सिंगल एंट्री मोड पीर आप escape करके निकल जाओ पतुनातर ओकें नेक्स हो है नेक्स हम लोगे कांट्रा वाउचर का एक्जांपल देखते है तो आपको एक तुन्य में जाना होगा यहां पर अगया कांट्रा प्रोसर अब है अब कॉंट्रा वाउचर में भी सेम प्रोसेस है सिंगल एंट्री मोड में आप इस तरह पास कर सकते हों सपोज की कैस डिपोजिटेर इंटु बैंक अगर आप पैसा बैंक में जमा कर रहे हैं तो बैंक बैलेंस आपका बढ़ेगा एंड कैस का जो आउट प्लो है वो जा रहा है ठीक है तो एकाउंट में हमेशा क्या होगा इस जगह पे हमेशा डेबिट होगा और यहां पर क्रेडिट होगा उकेश पैमेंट में क्या हो रहाता पैमेंड में अल्वेस उल्टा हो रहा था पेमेंट में हम लोग क्या कर रहे थे यहां पर क्रेडिट कर रहे थे यहां पर डेबिट कर रहे थे लेकिन कॉंट्रा में उल्टा होगा यहां पर डेबिट होगा यहां पर क्रेडिट होगा सपोस्थ की कैस डिपोईटेड इंटू बैंक बैंक में आप पैसा जमा कियो तो bank account debit to cash होगा तो यहां पर bank हो जाएगा laser आजाएगा SBI bank का देखिए मैंने यहां पर laser create किया SBI bank आप यहां पर SBI bank को select करो और यहां पर credit हो जाएगा cash बहुत लोग confused हो जाते हैं कि sir cash का laser कि क्या हमको बनाना होगा नहीं cash already बना रहता है तो आप लोग confused में तो यहां पर credit है सर्थो debit बोले वैसा बात नहीं है आप display daybook में जाके इस reports को check कर सकते हो then suppose मैंने 5000 रुपया bank में जमा किया है तो यहां पर 5000 रुपया लिग दो देन प्रेस इंटर इंटर प्रेस करके आप नीचे आ जाओ यहां पर यह आपको बताना होगा कि आप कितने का नोट लिए सपूस आप अगर 2000 का दो नोट लिए हो और 500 का दो लिए होती यह आपको यहां पर फिलप करना पड़ता है डेन आप यहां पर नरेशन लिख के बिंग कैस्ट डिपोजिटेट इंटू बैंक आप इंटर इंटर सेव कर लो अब यह जो एंटरी हुआ है यह एंटरी को हम देखेंगे कैसे इसकेप करके आप डिस्प्ले में जाओ डिस्प्ले से डे बुक देखो यहां पर गाईस फॉस्ट अपरिल को कैश कॉंट्रा वाउचर यहां पर सो कर रहा है यह रहा मेरा एंटरी तो आज हम लोग सीखें कि लेजर कैसे शॉटकट की से बनाते हैं आल्ट सी एंड हाउट वी कॉर्ट कॉंट्रा एंड पेमिंट वाउचर विट टू एक्जाम्पल्स के साथ जो अभी हम लोग सीखें है ठीक है हम लोग सिंगल एंट्री मूड में सीखें है ठीक है डबल एंट्री मूड में हम लोग बाद में सीखेंगे ओके नेक्स जो हमारा वाउचर है वो एप सिख्स रिसिप पॉचर ठीक है यह हम बाद में सीखेंगे नेक्स वीडियो में प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब में यूटूब चैनल थैंक यू